आखिर कॉंग्रस पार्टी छोड़कर साड़े बड़े बड़े निता जा क्यू रहे हैं। अमेठी में स्मृति इरानी के सामने कॉंग्रस का कौन सा निता खड़ा होगा। लेकिन कॉंग्रस छोड़ने वाले प्रमोद कृष्णम तो ऐसे ऐसे खुला से कर रहे हैं कि गांधी परिवार के अंदर के ऐसे ऐसे राज लोगों को बता रहे हैं कि जनता है। प्रियंका गांधी ची भी चुनाप के लिए नहीं हो पाया कि कहा से चुनाप गड़ेंगी। वो अपने सर्वाइवल की लड़ाई लड़ रहे हैं पायटी के भीतर। उनका भी सम्मान नहीं है। उनको कोई जिम्मेदारी नहीं दिये है। यह दुर भाग गये। जबकि कॉंग्रेस पायटी की सरवाधिक लोग प्रियनिता प्रियंका गांधी। अमेठी की सीट कॉंग्रेस पार्टी के लिए चुनौती बनी हुई है। एक तरफ गांधी परिवार अपनी खांदानी सीट से मोह चोड नहीं पा रही है। तो वहीं दूसरी तरफ उसे हार का भी डर सता रहा है। स्मृतिर नानी ने तो बकाईदे अमेठी में अपना ग्री परवेस करके अमेठी को लंबे समय तक अपने किला बनाने का फैसला ले लिया है। तो वहीं दूसरी तरफ गांग्रेस पार्टी अभी भी अपना उमीदवार तलास रही है। आखिर कॉंग्रिस पार्टी के अंदर इस स्वक्त चल क्या रहा है गांधी परिवार क्या सोच रहा है इन सब पर कभी प्रियंका गांधी के खासम खास रहे प्रमूत कृष्णम बड़े-बड़े खुला से कर रहे हैं देखे पागल विक्ति कुछ भी कह सकता है बच्चा जो बालक हो और जो पागल हो वो तो कुछ भी कह सकता है बालकों की बातों पर और पागल विक्ति की बात पर कोई किसी को सीरियस में लगा चाहिए प्रमूत कृष्णम ने के बाद जग जाहिर कर दी है कि आखिर गांधी परिवार से कॉंग्रेस के बड़े-बड़े नेता नाराज क्यों है प्रमोध कृष्णम का कहना साफ है कि कॉंग्रेस को अब गांधी परिवाद नहीं बलकि राहूल गांधी के नौकत चला रहे हैं जिससे बड़े-बड़े नेताओं की बेज़ती हो रही है देखें दूबते जहाज पर कौन रुकना चाहेगा कॉंग्रेस एक दूपता जहाज है और जिसके कैप्टन काहूल गांधी हो उग जहाज में कोई नहीं रुक पाएगा छलांग लगा लगा के लोग भाग रहे हैं और भी जाएंगे चुनाब के बीच में भी बहुत लोग जाएगे जितने बड़े सीनियर नेता हैं कॉंग्रेस के उनका सबका दम गोटला है उनकी बेज़ती हो रही है उनका अपमान हो रहा है राहुल गांधी जी के जो नौकर है वो उनका अपमान करते हैं करणा करण की बेती सुरेश पशोरी अशोक चभान यह सब बहुत बड़े नेता हैं गुलाम नभी आजाद यह सब बहुत बड़े नेता हैं इनकी रगों में कॉंग्रेस का लहू तोड़ता था लेकिन यह सब क्यों गए क्योंकि राहुल गांधी जी के जो नौकर है वो इनकी बेज़ती करते हैं कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो बड़े-बड़े नेताओं की पार्टी थी लेकिन अब कॉंग्रेस को नौकर चला रहे है और वो नौकर बड़े-बड़े नेताओं की बिज़ती करते हैं तोहीन करते हैं अफमान करते हैं कभीआप पूचिएगा कमलांट जीसे अकेलें पूचिएगा दिग्विजै सिंग जीसे पूचिएगा आननुषरमा जीसे पूचिएगा बूआ शिम्नाव्नवी आजाथ था सही पूचिएगा कपिल सिप्बल से पूचिएगा आरपी अन्सिंग, जितिन परसाद, सुश्मिता देव, सुरेस पचारी जी से पूछेगा मेरी बात पर यकीर मत करिएगा, पूछेए इन नेताओं से यह सब वो नेता हैं जो इंद्रा गांधी जी के साथ रहे, राजीब गांधी जी के साथ रहे, सोनिया जी के साथ रहे उनकी कितनी तोहीन होती है, इनका बड़ा दिल दुखी है तो यह सब एक एक करके जा रहे हैं, और भी जाएंगे अमेठी जिला यूथ कॉंग्रेस की तरब से लगाए गए इस पोस्टर को देखिए इस पोस्टर पर जो लिखा है उससे पढ़िए, लिखा है, लेंगे बतला, देंगे खून, भाईया पे अमेठी सूँ केरल के वायनाट से राहूल गांधी की उम्मितवारी का एलान होने के बाद भी अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के समर्थक और कार्यकरता राहूल गांधी को अमेठी बुला रहे हैं अमेठी से चुनाव लड़ने की मांग कर रहे हैं, इसके लिए पोस्टर बैनर भी लगाय जा रहे हैं कॉंग्रेस इसे लेकर मौन है, वहीं बीजेपी नेता अटैकिंग मोड में आ गए है देखिए, इनको अमेठी के जनता पर भरोसा नहीं जिस अमेठी की जनता ने इंद्रा गांधी के परिवार को सम्मान देने का काम पांच साल इन्होंने अपने भाशन में सम्मान के बगले अमेठी के जनता को अपमानित किया शुक्रबार को कॉंग्रेस की तरब से उम्मेद्वारों की पहले लिस्ट जारी हुई पहली लिस्ट में 49 सुमेद्वारों का नाम है, इस लिस्ट में कॉंग्रिस नेता राहुल गांधी का भी नाम है, लेकिन उनके नाम के आगे अमेठी नहीं, वाइनार्ट लिखा है कॉंग्रेस की पहली लिस्ट में ना ही अमेठी का जिक्र है और ना ही राय बरेली का नाम है लिस्ट जारी होने से पहले इसकी जोर शोर से चर्चा थी कि अमेठी से राहुल गांधी और राय बरेली से प्रियंका गांधी को अमितवार बनाया जाएगा लेकिन लिस्ट में अमेठी और राइबरेली का कोई जिक्र नहीं किया गया जिसके बाद से ही संशय बना हुआ है वाई कॉंग्रेस की पहले लिस्ट में राहुल कांधी के वायनाड से चुनाओ लडने के एलान से बीजेपी को बैठे बिठाए कॉंग्रेस को घेरने का मत्ता मिल गया है यानि कि जो चुनाओती दी थी स्मृती रानी जी ने पूरे भाजपा ने कि आईए इतना दमखम है तो लड़िये अमेठी से लेकिन साफ जाहर है कि वो डर के भाग गए राहुल कांधी का वायनाड से चुनाओ लड़ना तो तै हो गया है लेकिन अमेठी पर सस्पंस कायम है बीजेपी की तरफ से दावा किया जा रहा है कि अमेठी को लेकर राहुल कांधी या फिर कॉंग्रेस का आत्म विश्वास कमजोर पड़ गया है क्या 2019 की तरफ राहुल कांधी अमेठी और वायनाड दोनों जगे से चुनाओ लड़ेंगे या फिर सिर्फ वायनाड से ही ताल ठोकेंगे सवाल है कि वायनाड राहुल की पहली पसंद क्यों बना हुआ है कॉंग्रेस वोटरों के मन में भी सवाल है कि राहुल गांधी अमेठी से लड़ेंगे या इस पार बिलकुल ही छोड़ देंगे क्या राहुल के लिए अमेठी को अलविदा बोलने का वक्त आगया है अगर नहीं तो अमेठी राय बरेली पर कॉंग्रेस मौन क्यों है अगर अमेठी से राहुल नहीं तो फिर कौन क्या इस पार राय बरेली अमेठी से गांधी परिवार का कोई भी उम्मिद्वार नहीं होगा सोनिया गांधी राय बरेली से लोग सभा चुनाओ लड़ने के बाद राजस्थान से राजसभा सांसत बन गई है वहीं राहुल गांधी के अमेठी से चुनाओ लड़ने को लेकर कॉंग्रेस की तरब से अभी तक कोई सीधा संदेश नहीं दिया गया है आपको बताना चाहता हूं कॉंग्रेस की नेता सोनिया गांडी का एक मात्र लक्स है राहूल गांडी को प्रदान मंतरी बनाना और लालू जी का एक मात्र लक्स है इनके बेटे को मुख्य मंतरी बनाना मुझे बताओ जो आप अपने बेटे बेटियों को प्रदान मंत्री मुख्य मंत्री बनाना चाहते हो वो आपके बेटे बेटियों का भला कर सकते हैं क्या पीजेपी की तरफ से ताने तो ये भी बारे जा रहे हैं कि अमेठी अगर कॉंग्रेस का गड़ है तो राहूल गांधी सिर्फ अमेठी से क्यों नहीं चुनाओ लड़ने की चर्चा क्यों है अगर राहूल गांधी सिर्फ अमेठी से ही चुनाओ लड़ते तो समझा जा सकता कि उन्होंने इस्पृति इरानी का ओपन चैलेंज कुबूल कर लिया है बड़ा सवाल है कि राहूल गांधी को इस्पृति इरानी से चुनाओं में एक बर फिर पठखनी खाने का डर है उसको तो अपना लिस्ट देना ही पड़ेगा कैंटी रेट को जो कैंडी रेक्षन लड़ते हैं तो इसलिए जब इलेक्षन होने वाला है च अब पार्थी आपना-पना लिस्ट बना रहा है और एक EARK करके लिस्ट प्रकास करता है और जारे लिस्ट प्रकास अभी भी हुआ पार्टी जो लिस्ट देता है वो अपना पार्टी का हिशाब से उसका संगर्निक तरीका के हिशाब से उसका नियता का पोजिशन के हिशाब से वो तैय करके केंडिडेट करता है अमेठी में स्मृती इरानी ने अपना घर पनवा लिया है ग्रिप्रवेश कर चुकी है अमेठी की मिट्टी से जोडने का दावा करती रहती है अमेठी में स्मृती इरानी का धुआधार दोरा चल रहा है स्मृती इरानी लगातार अमेठी के लोगों से मुलाकात करके राहुल गांधी को 2019 की करारी हार याद दिला रही है बिना सहारे अपनी पैत्रिक सीट तक लड़ नहीं सकता उसको कोई भी निता दूस सहाता करे अमेठी वो लोगसभा चेत्र है जहां पर साल 2019 में मैं सिर्फ कॉंग्रेस के प्रत्याशी से नहीं लड़ी थी मैं कैसे प्रत्याशी से लड़ी थी जिसने सपा और बसपा दोनों का सहयोग लिया जिसे खुद सहारे की ज़रुरत है वो दूसरों का सहारा कैसे बनेगा अमेठी लोगसभा सीट पर दशकों से कॉंग्रेस का ही कबजा रहा है गांधी परिवार है सीट पर विजय होता रहा लेकिन 2019 में सीट पर इस्मृति इरानी ने राहुल गांधी को हरा दिया अमेठी में राहुल बनाम इस्मृति की चुनावी जंग 15 साल पुरानी हो चली है साल 2009 में इस्मृति इरानी ने पहली बार अमेठी से चुनाव लड़ा था तब राहुल गांधी ने 3,70,000 से भी अधिक वोटों से इस्मृति को हरा दिया था 2014 के लोग सभा चुनाव में भी राहुल गांधी ही जीते लेकिन इस्मृति हीरानी के हार कांतर एक लाख तक पहुँच गया लेकिन 2019 के चुनाव में कहानी बलट गए इस्मृति हीरानी के हाथो राहुल गांधी 55,120 वोट से हार गए 2024 के चुनाओं में इंडिये को हराने के लिए विपक्ष की तरफ से इंडी गडबंधन बनाया गया लेकिन कॉंग्रिस का इंडी गडबंधन केरल के उस वायनाड सीट पर नहीं ठिक पाया है जहां से वो खुद सांसत हैं जहां से राहुल गांधी के चुनाओं लड़ने का अधिकारी ग्रूप से एलान हो चुका है इंडी गडबंधन में शामिल CPI ने वायनाड सीट पर उम्मिद्वार उतार दिया है CPI ने वायनाड लोगसभा सीट से एनी राजा को अपना उम्मिद्वार भोशित किया है उम्मिद्वार एक दूसरे के खिलाफ ताल ठोकते नजर आने वाले है वायनाड की सियासी समीकरण की बात करें तो वहां 56 फीजदी मुस्लिम वोटर है 34 फीजदी हिंदू वोटर है 9 प्रतिशत इसाई हैं और 1 प्रतिशत जैन वोटर है उत्तर प्रदेश में कॉंग्रेस का समाजवादी पार्टी के साथ गडबंधन हुआ है इसके तहट कॉंग्रेस 17 सीटों पर अपने उम्मेद्वार उतारेगी कॉंग्रेस को मिली 17 सीटों में अमेठी, राइबरेली जैसी पार्टी की परमपरगत सीटें भी शामिल है लेकिन अभी तक कॉंग्रेस यूपी में एक भी सीट पर प्रत्याशी फाइनल नहीं कर पाई है माना जा रहा है कि यूपी के सीटों के नाम फाइनल किये जाने के साथ ही अमेठी सीट के उम्मेदवार पर तस्वीर साफ हो जाएगी लेकिन राहूल गांधी के अमेठी के चुनावी मैदान से उतरने या ना उतरने की रणनी दिपर हर किसी की नजर रहने वाली है झाल वाल लाओ तस्वीर साफ है कि मौर किसी के ऱूम के सीटों के लु办 कि रहा है यंदिया उेतर अमेठी ओ कर लये बहाए़ चल्फ Sind yarn